रिवा जिले में अपराधों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस ने ओपरेशन प्लीन के तहट आददन अपराधियों के खिलाब प्रतिबंधात मक्व कारवाही शुरू की है दो दर्जन अपराधियों की निग्रानी शुरू की गई है वहीं आए दिन मार पिट करने वालों को गुंडा सूची में भी सामिल किया है ये अपराधी नियमित थाने में हाजरी लगाएंगे इन दिनों जिले में लगातार गुंडागर्दी की घटनाएं सामने आ रही है बाइकर्स गैंग देहसत फैलाने के साथ ही वीडियो बना कर वाइरल कर रहे है इसे देखते हुए पुलिस ने आरोपियों को जेल भेजने के बाद प्रतिबंधात्मक कारिवाही सुरू की है 25 अपराधियों की निग्रानी सुरू की गई है जो नियमित चोरी लूट जैसी घटनाओं को अंजाम देते हैं ये अब नियमित थाने में हाजरी देंगे और गत्विधियों की जानकारी पुलिस को देंगे जिस बार में हाजरी देने से चुक जाएंगे तो सीधे गिरफतार कर पुलिस जेल भेज सकती है उन पर नियमित पुलिस नजर रखेगी ताकि अपराध ना करने पाएं साथ ही 18 अपराधियों को गुंडा सूची में सामिल किया है इन पर भी निगरानी के साथ कोई अपराध करने पर सीधे जेल भेजने का प्रावधान रहेगा उनकी गत्विधिया संदिक्ध होने पर प्रतिबंधात मक कारिवाही की जाएगी पुलिस ऐसे अपराधियों को चिनित कर रही है जो लगतार अपराध में सामिल है पुलिस ने बदमासों की अवैद संपत्तियों की जानकारी चुटा कर कारिवाही सुरू की तो लंबे समय से फरार अपराधियों ने कोट में सरेंडर करना शुरू कर दिया है घरों में छड़ी दबिस से दबाब में एक माह में दस आरोपियों ने सरेंडर किया है जो हत्या के प्रयास बलवा जैसे मामलों में फरार थे अभी तक सिर्दर्द बने 26 बदमासों को कलेक्टर ने एक साल के रिए रिवा संभाग की सीमा से बाहर कर दिया है अब जिने में लोट कर आने पर उनको गिरफतार कर रासुका के तहत कारिवाही की जा रही है कुछ दिन पूर्व गोविंदगर पुलिस ने एक आरोपी को गिरफतार कर रासुका के तहत कारिवाही की है पिछले एक मैने में अभियान चला कर हमने संपत्य समंदी अपरादों में 25 अपरादें को चनित किया जिनके निगरानी खुली गई है उन पर नज़र रखना वशक है और इस क्रम में हम लोगों ने पूरा हमर करके उनकी फाइल तैयार की है अब उनको परमंत चेक करने का दायत खाना प्रोने का होगा विकली बीट प्रफारी चेक करेगा और हर दो मैने में एक बार सब्सक्राइब करेंगे तो इससे लगाता तर्जित कर पार है